तो गाईज यार देखो यहाँ पे मैं आ गया हूँ मेस बैंक टावर के टॉप पे और मेरे सामने खड़ी है पूरी यार है न लाइन फैमिली और गाईज यह कोई नॉर्मल लाइन फैमिली नहीं है यह देखार यहाँ पे नॉर्मल लाइन तो है पर उसके साथ साथ इतने सार गोल्डन लाइन्स भी है अरे हाँ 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 बिल्कुल जोइन करना चाहता हूँ गाइज ये लॉस्ट एंटॉस की लाइन फैमिली तो सब ज्यादा स्ट्रॉंगेस्ट है और ये तो सबसे ज्यादा रिचेस्ट फैमिली भी है क्योंकि देखो इनके जो लाइन्स है ये प्यॉर गोल्ड के बने वे मेरे पास मता आई डॉंट लाइक यू फ्रैंक्लिन तु गरीब है और तु लाइन भी नहीं है अरे हाँ मुझे पता है मैं गरीब हूँ और मैं लाइन भी नहीं हूँ पर लाइन फैमिली के जो लीडर है मत्तब दद्दू लाइन हल्क वो मेरी लाइन मीटर अभी देख तु सबसे पहले फ्रैंक्लिन उसके बाद तो टेंपर संट गोल्डन लाइन बनेगा फिर थर्टी पर संट्ट गोल्डनLine 50 पर संट को लाइन और फाइनली जब तू बन जाएगा तब तू हमारी फैमिली जॉइन करने के काबिल बन जाएगा अच्छा तो मतलब मुझे सिफ ये मीटर भरना है पर मैं ये मीटर भरूंगा कैसे मुझे ये तो बताओ फ्रैंक्लिन ये मीटर भरने का मैं तरीका बताओ उससे पहले यार तुझे सब जनों को बोलना पड़ेगा वीडियो को लाइक करें और कमे सेक्षन मेरे लाइन की इमोजी डालनी पड़ेगी अरे हाँ लाइन की इमोजी तो डालनी पड़ेगी यहां पर देखो हमारे प्यारे बच्चों हमारे पास कितने सारे गोल्डन लाइन ये देखो प्यार गोल्ड का लाइन ये तीसरा प्यार गोल्ड का लाइन अगर तुम चाहते होंगे तुम्हारा फ्रैंक्लिन भी प्यारे प्यारे गोल्डन लाइन्स वाप्ग्रेड ओ जादा जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्क्राइब करें और कमेंट सेक्शन में हैं ना गोल्डन लाइन्स की इमोजी डाल दो अरे हां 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 गाइस देखो मेरे फोन में इस वीडियो पर भूछ सारे लाइक भी आ गए अब तो 5000 लाइक की बहुत ज़्धा करीब है अपने वाट 5000 लाइक की करीब है जल्दी जल्दी से कर दो 5000 लाइक शुरू करते हैं तुझे सबसे पहले एक नॉर्मल लाइन में convert होने के लिए यह देख यहां पे हमारी golden slide को है न क्रॉस करना पड़ेगा वाट मुझे golden slide को cross करना पड़ेगा हाँ फ्रैंक लिन तुझे यहां पर नीचे कूतना है उसके बाद यह स्लिप होता होता आगे जाएगा आगे जाएगा आगे जाएगा और तुने यहा एक नॉर्मल टेन पर्सन गोल्डन लाइन में कनवर्ट कर दूँगा क्या कि तु समझ चुका है आ गाइस मैं समझ चुका हूँ यार यहां पे देखो यहां पे मेस बैंक के टॉप पर पूरी गोल्डन लाइन फैमिली की इठी हो यार उन्होंने मेरी लिए चैलेंज रखा है मुझे सबसे पहले यहां से लेकर यहां कूदना पड़ेगा और यहां पे देखो है एक प्योर गोल्ड की स्लाइड बनी भी है इसके उपर स्लाइड करता करता जाओंगा तो मेरी बॉड़ी पे भी इसका गोल्ड चिपकता जाएगा और उसके बाद है न मुझे यहां से स् परसेंट लाइन ना औरे रैंक स्क्राइद ने लाइन ने सीव बीद करद सकते हैं एक नॉर्मन लाइन भी नियर और जादा हड़के-फाड़के तूट रहे पर गाइस कोई है इहां पे से कोई बात नी कोई बात नी गाइस खुदको एकदम बीच में बीच में रखना बैलेंस में रखना है यह क्या हो गया यह जो फ्रैंक्लिण यह पर जाओंगा और फ्रैंक्लिण तुझे स्थीन मौके मिलेंगे इस स्लाइड को ढंक से करने के लिए अरे हाँ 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 तीन मौके क्या मुझे दो ही मौके चाहिए यह बार तो देखो गाइस एक तम बढ़िया जा रहा हूँ मैं फिर से रुक गया यार यहां पर मुझे एकदम फुल स्पीड में जाना है अगर मैं फुल स्पीड में नहीं जाऊंगा तो मैं वहां तक पहुंचूंगा कैसे कितना ज़्यादा दूर है गाइस देखो आई धिक है यह सके लिए हो रहा है क्योंकि तुम लोगों अभी तक को भाइज हो पारे महां पर आप रही है यह धेखो पर शूट मेरा खूल गया है अरे फ्रैक्क्लिन बहुत अच्छा कर रहे हो तूम्हें only नीचे डंक से लैंडिंग करनी है तो मैं तुम्हें golden lion में अपर ठेचर तूँगा करदेना करदेना ऑण। पानी में लैंडिंग करनी नहीं नहीं ton पेडों पे निया थड़ा ना ओर यहां हो यह नहीं देखो मैं जा रहा हूँ और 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 हो गई हो गई हो गई धेखो थोड़ी सी दूरी पर कोई बात नहीं यहां पर मैं आ गया वोगेव काइस यह देखो यार मैं पुत बहुंत जब वहा दो का उना लाइन की पावरों देखेंट हर। ओ माई गाड यार सोचो जब मैं एक प्रॉपर गोल्डन लाइन में जाओंगा तब तो मुझे किता ज़्यादा मजाएगा और पतर जी अगर तुम्हें अपना लाइन मीटर को और भी जादा आके बढ़ाना है तो तुम्हें यार बहुत सारे है ना गोल्डन फूड्स खाने पड़ेंगे अच्छा गोल्डन फूड्स खाने पड़ेंगे मतलब मुझे ऐसी चीज़े खाने पड़ेगी जो सोने की बनी है मैं वो खाऊंगा तो मेरा लाइन का गोल्डन मीटर भटता जाएगा ओय पतर जी हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हो गाइस देखो अभी तो हैना मैं गोल्डन लाइन में कंवट होगया पर मैं अच्छा छोटा लाइन हूँ न कि अभी यार मैं सिफ इंसान वो खा सकता हूँ सोने की चीज़े लगती है, fruits और मतलब bread, apple burger बनाना, pizza, यह देखो यहाँ पर जो है ना पेड़ है, इसके उपर देखो यहाँ पर एक golden bread लगी भी है, यहाँ पर तो एक golden burger उगरा है, ऐसा कि तुम देखो कि हर पेड़ पे ना कुछ ना कुछ एक golden food उगरा होता है, तो मैं सोच चलो यार, यहाँ से जाके क्यों ना यार, इसको तोड़ के सब को खालू, यहाँ पर देखो कितना बड़ा giant burger है, अगर मैं तीन-चर फ्रूट खालूँगा, तो मैं पक्का एक बार तो अप्ग्रेड होई जाओंगा, चलो यार, यहाँ पर जल्दी से जाते है, fruit खाने, ओ ओ, चलो, चलो, क्या करूँ, क्या करूँ, गाइस, देखो, यहाँ पर एक golden bread है, मैं एक जल्दी से काम करता हूँ, इसको तोड़ने ही कोशिश करता हूँ, अरे, वह ज्यादा उची bread है, अरे, मैं यहाँ पेड़ पे चटनी कोशिश कर रहो, जिससे bread तोड़ की गिरा दू इसको पत्थर मार के गिरा दूँ, क्या, पर में पस तो कोई पत्थर नहीं है, क्या करूँ यार, इसको bread को कैसे तोड़ू पेड़ पे से, अरे, golden bread आजा, नीचे आजा, भाई, मेरे पास आजा, प्लीज, अरे, लगता है, फिर से गरीब लोग मेरे golden fruit तोड़ने आ गए, ओए लड़के, रुक जा, रुक जा, क्या कर रहा है तो यहां पे, अरे, अंकल, यह बैट क्यों दिखा रहे हो, मैं यहां का माली हो, सारे पेड़ों की रेखबाल मैं करता हूँ, यह fruit कहना, ऐसे कोई भी नहीं तोड़के जा सकता, इनको खरीदना पड़ता, यह मेरे पच जाए तो चोरी करने थोड़ी आया, तो मुझे लगा था, कोई भी आप फल फ्रूट तोड़ता है, कोई बात थी, कितने रुपे लोगे, यार मुझे रहे, चार पीस चाहिए, गोल्डन फ्रूट के, आरे, चार पीस चाहिए, मतलब 4 लाग रूपे देने पड़ेंगे, ए चाहिए, तो सरी पर 4 लाग रूपे नहीं है, तो यहां से दफाओ जावना फिर से बैट खाएगा, क्या, खाएगा, खाएगा, नहीं खाओंगा, नहीं खाओंगा, जा रहा हूँ, यहां पर देखना मत, बहुत पारूँगा, मैं तुझे इदर दिख्या तो, गरीब आद पैसा ही नहीं होता कि यह लोग कुछ कर पाए, चलो कोई बात नहीं देखते हैं, आज तो कोई ना कोई तो आएगा, अरे यहां पर क्या गोल्डन हल्क आएवे, अरे यह तो पका बहुत अमीर होंगे, पका मेरा फल फ्रूट खेर देगे, अरे सर आओ, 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 यह पा बत्ते इदला, आरे हाँ, हाँ, सर, बोलिये, बोलिये, अले हमको तो देखा है ना, मेल को, आल मेले ललके को है ना, गोल्डन चीजे खानी, आज बहुत ज़्यादा मन कर ला है, गोल्डन खाने का हमको, अले मुझे तो गोल्डन पीजा, गोल्डन बलगल, गोल्डन ब्ले सब के दुझे दबल पैसे दूंगा मेले लिए ना चीजे ले करा अरे वा वा देखो ऐसे कस्टमबर होते हैं एक फ्रूट के एक लाक्षे बतले दो लाक दे रहे और वो गरीब लाया नाया था जो फ्री में मांग रहा था यह सर जी यह वाला उतार के देदू क्या तुम्हे अले पापा जी देखो मैं तो एक ही बलगल खाके अफ्लेद हो गया और यह गाइस तुमने देखा क्या यार वो छोटे से बेबी ने देखो एक ही गोल्डन फ्रूट खाया तो वो कैसा अफ्लेड हो गया अभी देखते यह ना मोटे गोल्डन हल्क को क्या चीज मिलती फिर कैसे अफ्लेड होता है अरे माली के बच्चे यह ले दो लाख और रूपए मुझे जल्दी से मुझे भी फ्रूट लाके दे सोने का जिसे मैं भी मिरे लड़के के जैसा अफ्लेड हो जाओ मुझे तो है ना यहां यहां पर क्या लटक रहा है औरे वावा जाइंट बर्गर लटक रहा है मुझे तो यह वाला बर्गर उतार के दे जल्दी से चल दे दो लाक रूपए तुझे दे भी दिये अरे हां सरकार क्यों नहीं तुम बोलोगे वह उतार के दे देंगे यह वाला बर्गर आपका अच्छा लग रहा है रुको यहां से तो मैं इसको तोड़नी पाँ मैं तो फरी Rankin और से स्टार के देंद हैं आरक भी खा रहा है और यह के देको क्राइं थुक्त पर आपके देखो यार मैं तो है न एक जाइंट गोल्ड़न विंक्साइट दिने म Sweet का एक रूपिस. का investment बहुत ही मज़ा गया ओ गाई तुमने देखा क्या वो तो जाएंट बन गया मुझे माली के पास जा रहे बड़ेगा अरे माली भाईया माली भाईया सुनो मेरी बाचना ए फ्रैक्टित के बच्चे तुझे बोला ना फ्री में कुछ नहीं मिलेगा अरे प्लीज यार तुम एक फ्रूट तो मुझे फ्री में देई सकते हो और यहां पे देखो तुम्हारा इतना बड़ा गार्डन है इतने सारे पेड़ है सब पे सोने के फल फ्रूट लगते है यहां पे देखो एक बर्गर देदो यहां पे देखो एक पीजा यार यह पीजा का एक स्लाइसी देदो तुम्हारा कै जाएगा तुम तो पास तु इतने पैसे अभी तु चार लाग रुपे कमा यार तुने अरे ऐसे फ्री में मैं कुछ भी किसी को नहीं देता कभी पी पर एक चीज है बताएगा क्या करेगा वो तो मैं तुझे शायद फ्री में दे दू बर्गर अरे हाँ बताओ ना यार बूरी दुनिया उपर नीचे दाएबाय आगे पीजे कर दूँगा मैं तुम बस मुझे बताओ कैसे होगा देख यार अगर है ना सब जड़ी इस वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट सेक्शन में फ्री लिखेंगे तो यार मैं शायद से ना तुझे एक है ना खाने का तुकड़ा फ्री में दे दूँगा और यो guys golden opportunity बोलते इसको क्या बोलते golden opportunity तुम लोग देखो miss मत करवाओ यार देखो तुमें क्या करना है इसे वीडियो को लाइक करना वर 100% free होता है देखो यह है ना माली ने बोला है जो यहां की देख बाल करता है कि अगर ना तुम लोग वीडियो को लाइक करोगे और कम कमेंट सेक्शन में फ्री लिखोगे तो सब जनों को पता चलेगा कि यहां पहना मैं कितना अच्छा इंसान हूँ और मेरा बिजनेस और भी ज्यादा बढ़ेगा उनको ऐसा पता चल जाएगा ना कि यार इसने मुझे फ्री में दिया तो इसका बहुत सारा प्रमोशन हो जा चाहिए सब जनों ने वीडियो को लाइक भी कर दिया चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया और कमेंट सेक्षर मेरे लिए फ्री वी लिख दिया वहां थैंक्यू गाइस देखो तुम लोगों ने बहुत अच्छा काम करवा दिया यहां पे देखो मेरे पास और कि मैं यहां तो एक नॉर्मल लाइन पहले बनना है फिर उसके बदे से धीमे धीमे अप्ग्रेड होना है तो मेरे को तो लगता है मेरे को यह वाला पीड़ जा लेना चाहिए पीड़ जा बहुत जादा खता नाग लग रहा है आए यह रहा हां हम देखो यह पेड़ पेड़ पीजा वैसे यह बहुत अच्छी चोईस है इस वाले को खाके तुझे बहुत अच्छी शक्तिया मिल जाएगी और तुने लालचनी के अच्छी बाते वरना सब जनों को अगर फ्री में फ्रूट मिला तो तो बर्गर इसलिए करते जिससे वो जाएंट हो जाए डारे ने नी नी मै यहां पर आल चुका हो यहां पर देखो अभी अभी है न यह चोटे गोल्डन बेबी हलकी है न पड़्डे होई है तो इसको गिफ्ट में बहुत सारी सोने की चीज़े मिली है अभी मैं इसके पास जाओंगा पहले तो मैं देखूँगा कि इसको गिफ्ट में क्या-क्या च सब्सक्राइब कर दो और कमेंट सेक्षन में आरे लायन की मुझे डालना बिल्कुल भूलना चलो चलो चलते अले बल्ले बल्ले चावा चावा मेली बद्दे पाती तो बहुत अच्छी हो गए देखो मुझे किते चाले गिफ्ट मिल गए अरे हाँ हाँ बेबी यार मैंने स बेस्त मिलता है बहुत यह दा मज़ा आ जाती है देखो के तुम मेल को क्या के किफ्ट मिले थे मेले साथ आके अरे हाँ हाँ क्यों ने यार तू तो मेरा बेस्प्रेंड है अले बेस्प्लैन तो नहीं हो मैं तुमाला पर फिल भी दिखा दूँगा ये गलीब लायन को है अले बहुत साली सी चीज़े मुझे क्या मिली मिली लाँ तो उसके बाद देखो मुझे तो है ना ये सोने की इतनी सारी बड़ी-बड़ी लीमोजीन मिली, ये देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 लीमोजीन मिली है, मैं तो 6 लीमोजीन का क्या कलूँगा मुझे पता भी नहीं है, मैं तो सोच रहा हूँ मेरे सारे अच्छे प्याले दोस्ते न, शिंचैन, कीको, चीवा, उनको चपको एक एक लीमोजीन रिटन गिफ्ट में दो अले, हाँ, हाँ, यहाँ, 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 यह और ये देखो मेल को सोने का इतना बला है ना खिलोना भी मिला ये खिलोने के ऊपर चलके तो मैं बहुत काम करूंगा बहुत मजएगी देखो हैल हम दोनों का कितना golden golden matching matching है और उसके बाद देखो मुझे तो यहाँ पर चोने की चैर भी मिली है यहाँ पर चोने की चैर भी मिली है यहाँ यह चैर भी मैं ले लूँगा और उसके बाद देखो एल मेले पात तो है न इतने चाले चोने के छोटे छोटे खिलोने भी आए और तो यहाँ पर चोने का लुख नहीं है इसरो बात ही कर लो जल्दी काले है मैं आरे तो कोई बात नहीं है पार्टी कर ले iç pray electronics में लुख लो zuena yen अले देखो मैंने बोला था मुझे पौती आएगी अगर मैंने ये खाया मुझे नहीं खाना चाहिता चलो कोई बात नी आल मेल को खाने में तो बहुत जादा मज़ा आया तो अभी एक काम कलता हूँ जल्दी से चामने पौती कलने चला जाता हूँ अले ले बहुत जोलते काम करता हो यहांपर एना मेरी सारी इंपॉर्टेंट चीज़े इसको करके ना उसको ए से गायाब होने लग गई कितने अधा बढ़िया काम हो गया ना अब गाइस देखो यह चोटा बेबी मुझे नहीं देने वाला था की को शीवा शीन चैनिन सब को यह देने वाला था पूले लिए चलो पूती कलदी पुले लूमेच महली चमहलो गई पढ़ कोई बात नि मैने तो आना खा लिया गोल्दन पीज्या अले एक चिकेंट यह क्या हुआ अले मेरी साली चीजी लगी थी तूने मेरी चीजे ले ली गया गए लाए तो यहां पर चीजे आना तैंजैन अले क्या चिंचें आए था जो ठीसे और उनने के सीफिटेंगा यहां चिंचें अइंगा हए उसको कया हुँए तो इंदे चाओ पाल या पनी मर्जीव से नहीं किग गारी के से इक एक सोने फॉम कोई बात निया सामान या वो ये व फ्लैक्लिन का बच्चा तो चुछ प्ली में लेके नहीं गया नहीं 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 तो आया था मैंने उसको काट लिया मेरे मूह से देखो इसको पता ही नहीं हूँ जिसके पास एक गोल्डन लाइन का सूट है देखो यह पीपी तो पहुझता बुरा है चलो यार किसके मुझे कोई और तिकडम लगानी पड़ेगी एक सेकंड एक सेकंड अच्छा बेबी एक तो बता तेजी पार्टी हो गई क्या अले हां पालती तो ओ गई तो तुझा भी पार्टी तो नहीं मुझे कुछ खेलना मैं मेरे केच खेलेगा या मेरे पास आपस साथ हाँ चुरा लूगा फिर बोलोगा कोई चोर आके लेगा सभी प्लान एकदम ठीके बेबी रेडी है यह देख मैं बॉल फेक रहाँ अले हां दूल से दूल फेकना दूल एकदम दो एकदम दो एक तेजी से तॉल के लेकर लाँगा मैं आहां यह देखे बॉल फेका मैंने जा इसको भी टॉच करूँगा और देखो यह वाले बलून को भी टुच किया ओरे माय बाबा गाइस देखो इतना जादा स्ट्रॉंग महसूश हो रहा है ना अभी देखो वो बेबी आने वाला है ना उससे पहले जल्दी से मैं क्या करता हूँ ये इसका ये गोल्डन वाला स्टार भी एब्जॉप कर लेता हूँ ये देखो इसको भी टच किया ओर गाइस कितनी एनरजेटिक फील हो रहा है मुझे बहुत मजा रहा है पर गाइस देख मैं यहाँ पर नाटक कर रहा हूँ मैंने यहाँ बॉम फोड़ के खुद को थोड़ा से इंजर्ट कर दिया और यहाँ पर निशान भी हो गया अब वो बेबी रिटन आएगा तो मैं बोलूँगा कि यहाँ पर बहुत सारे गुंडे आए थे वह ना बहुत सारे बं लेकर आ आने तो हमको तो हम तुमारी जान छोड़ देंगे पर यार तू मेरा दोस्त है ना मैं तेरे गिफ्ट चोरी कैसे उन्हें दे सकता था यार इसके लिए ना मैंने उनसे बहुत लड़ाई करी अब देख्यार यहाँ पैना वो जो तीन बड़े गुल्डन बलून थे वो तो पर बड़ा वाला गुल्डन स्टार भी ले गए पर यह तेरे छोटे वाले सारे खिलोने मैंने बचा लिए अम रियली सोरी यार उन्होंने मिर को बहुत मारा वरता है ना मैं तेरी यह चीज़े भी बचा ले था अले कोई बात नी कोई बात नी तुम बहुत अच्छे दोस में रिया रहल वन्हार कोई लोता ना तो तो चोलों के साथ ना मिलर के मेरे बात पूलो बोलो धेख्यार एक कवैनर मैंने देखा चयार सारी वापिस लेकर आसके तूआ फकर मेरे गोल्डन बेबी है बहुत स्ट्रॉंग है और मैंने उनको बहुत ज़्यदा काटा भी था मेरे लाइन के माउट से तो वह काफी ज़्यादा कमजोर भी होगे अले ऐची बात है क्या ठीक है यहां ना तुम मेले बचे भी खिलोनों का ध्यान लगना मैं चोलों के पीछे चलो मेली जीचे वापिस लेकर आने चोल के बच्चों डालोते कच्छों तुम्हें मैं चोलूंगा ने तुमने मेला चमान चुलाया मैं आला हूं मैं आला हूं मैं आला हूं तो नाटक टाइम कंप्लीट हुआ वह भी फिर से चला गया यहां पर देखार इतना बड़ा सोन सोने की चैर को भी अब्जॉब कर लेता हूं और यहां को यहां पर गयां की इतना खतरना गोल्डण लायन बन चुका हूं? और ये देखो और मेरे पास जो है ना इतने खतरनाक blade आ गए तोगे guys देखो lion के teeth एकदम strong होते न वो कुछ भी चीज को फार सकता है और मेरे पास तो देखो इतने बड़े बड़े teeth और उसके साथ इतनी बड़ी blades भी आ गए है जिस्ते मैं जो चीज चाहू उसका शिकार कर सकता हो जिनका चाहू उनका शिकार कर सकता हो जिसको चाहू उसको मार सकता हो चलो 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 guys देखो मैं मेरी जल्दी से नए मेरे है ना animal powers को test करता है अब तो बैसे भी मैं एक proper lion जैसा दिखने लग गया हो कहां पे हो इंसान लोग चुपे वे भार आ जाओ यह देखो guys मैं शहर में आ गया अरे यह रही आंटी और यह देखो guys मैंने तो एक पंजा मारा तो देखो पूरी आंटी कट गई और यह देखो एक और फिर से ही ऐसा हो गया वो देखो सामने गाड़ी है अभी guys वापे से अरे रोने की कोई बात नहीं आंटी इसमें कोई बात नहीं है देखो guys यार यह तो lion की पावर किती जबर्दस्त है अब golden lion बन गया था तो अब तो मेरे को लगानी था कि मैं इतना strong हो जाओंगा प्तर जी अभी तो तुम और भी ज्यादा ज्यादा उपर जाता जाएगा वाट मीम ज्यादा जाएगा उपपर जाता जाएगा अभी आपी सा कौनसा तरिक यह तунд किसी पास बीदियर कर देखो यहां पर फाय ट्रकार यह हो कर रहा जाओ वहाँ पे जल्दी से पहुच जाओ वहाँ पहुच जाओगे ना तो फिर यार मैं तुम्हें तरीका बता दूंगा तुम्हारे अपग्रेड होने का हाँ हाँ ठीके कर देगे ओ गाइस देखो फेरे तो नखून से और या अंटी की पाई की दो तुगड़ों में जी हाँ तुमारे गोल्डन लाइन की नखून था भी काफी जादा स्ट्रॉंग हो चुके सोचे जब तुम पूरी तरह सब्ग्रेड हो जाओगे तो क्या हो जाएगा और हाँ गाइस ये तो मैं सोचा ही नियार कि जब मैं पूरी तरह से गोल्डन लाइन में करने पास नही लग गए अरे हाँ देखो मेरी भी दाड़ी की त्यादा तकटना लग रही लाइन की में मेरी भी आ गई है और देखो मेरी भी बॉड़ी गोल्डन अप्र दोनों तो एक दम है ना दादा पोते जैसे लग रहे ना पतर जी अभी तो तुम्हें और भी जादा अपग्रेड होना है मेरे से या और भी ज़्यादा अपग्रेड होना है हाँ इसके लिए तो मैं यहां पर आया हो आपने मुझे बोला था कि आप मुझे बताओगे कि मैं और सोने को किदर टच कर सकता हूं पत्तर जी हाँ तुम्हें एक बात तो पता ही होगी यार लोस सेंटोस में यहां पर तो काफी सारे सोने के तुकडे भी है पर यह तो थोड़े सी तुकड़े इससे मेरा कुछ होगा नी मुझे थोड़ा सा बड़ा हाथ मारना पड़ेगा न देखो यार दद्दू अलक मेरे नखून इतने बड़े इतने में से तुम इर नखून भी अफ्ग्रेड पत्तर जी हां बात तो सही है तुम्हें यार अगर लॉस्ट एंटॉस के सारे फॉंटेंस पे हिट करोगे अलग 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 फॉंटेंस पे जाओगे और उनका सारे सोने को टच करके अब्सॉप कर लोगे तो शायद से तुम्हारे को इतना गोलड मिल जाएगा कि त जाओंगा तो पत्तर जी येस येस बिल्कुल सही बोला अरे तद्दू अल्ग देखो यार वहां पर सही एक जन आ रहा है यार शायद से वह अंदर सोना डालने वाले अभी अभी मेरे को पटला होने का मांगता है पर मेरे से एक्सरसाइज नहीं होती है मैं काम करता हूं यहां पहना यहां सोने के फांटेन में बहुत सारा सोना डाल देता हूं और इसको बोलता हूं कि मेरे को यार एकदम पत्ला हैंडसम दुबला मस्कुलर पॉपुलर स्पक्टाइकुलर बेक्चलर बना दे काशिव फांटेन मेरी करते मैं मोटा ना रहो और पतला हो जाओ वह फाउंटेन ये ले भाई बॉस मेरे को अप्गरेड कर देने क्या हो गया और गाइज ये देखुआ इस तो है इतना सारह सोना डाला ये magic wishing fountain में और देखो इसकी दो vish पूरी हो गई वाँ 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 देखो इसकी क्या बोडी बन गए अज़ी मेरी बडि तो क्या मस्त हो गई है मज़ा गई अब तो मैं सब जगा फोट वे डालूंगा मेरी ओए हज़ा गई अभी देखते हैं अरब मैं क्या कर पाता हो अरे यह तो बहुत बड़िया काम हो गय चलो गाइस देखौ इस ने यहाँ पर बहुत सारा सोना ढला था हुआ मैं जलसी से सोने को ले ले लेता हूं यहाँ जिसको टच करके मैं अप्ग्रेट हो जाऊंगा कोई कोई लोग यहाँ पर सोना डालके विशमांग के अपडेट होते हैं मैं को तो कोई विश्मागनी की जरुवती नहीं है, मैं तो है न, यहाँ पे सिर्फी सोने को टच करूँगा, तो यह अफग्रेड होता जाऊंगा, यह देखो guys, यहाँ पे सारे सोने को है न, मैं आपे गायाप करता जाता हूँ, यह देखो, यह, यह, हाँ, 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 सारे सोने को मैं टच करता जाऊंगा, इसको कायाप करता जाऊंगा, और हाँ, देखो यार guys, सही बोला, मेरा तो है न, मीटर भी अफग्रेड होने लग जया है, आए, पत्थर जी, हाँ, देखो, तुमने यहाँ, पे से काफी सारे सोने को तो टच कर लिया है, देखो, यार, ये तो थोड़ी से तुकड़े इनको छोड़ दो, अब अपने चलते दूसरे फांटेन की दरफ, हाँ, चलो, दूसरे फांटेन की दरफ चलते, पतर जी लेट्स गो यार मैं तुमें दूसरे फाउंटेन पे ले जाता हूँ हाँ चलो दद्दू हलक अरे दद्दू लायन मुझे ये काफे लेकर आगो यहाँ पे शेहर के बीच पर अपने घुमेंगे मुझे तो यार इनसान को खाने का मन कर रहा है पतर जी नहीं नहीं अ सोने के कितनी सारी चीज़े पड़ी है और देखो और ये वाले जो बड़े फाउंटेंज है इसमें तो कितना सारा गोल्ड पड़ावा है और यार पूरे शेहर से लोग यहाँ पे आते अपनी विश्पूरी करवाने के लिए और ये बड़े वाले फाउंटेन में बहुत स सारा सोना डालते ये सोना निकाल के घुद के लिए सबसे उची वेंडिन बना लिया और यार जैया जैसा सोदा मिल इसके लिए इनने किता सारे हैं इतने बढ़े और पतर जी होग बहुत सारे फॉंटें धर यहां पर एक तकलीफ है यह बैंक वालों ने यहाँ पर सिक्यूरिटी गाड रख रखें जिससे न कोई भी रैंडम आदमी आके यहाँ से सोना ना चुरा के लेज़े और सिफ बैंक वाले ही सोना रख सकें किसी को भी सोना नी चुलाने देंगे हम लोग बहुत ज़्यादा स्पेशल टास्पोर्स वाले हैं यहाँ पर हमारा सोना गाड करना हमारा स्पेशल काम है अरे रे यह तो किती ज़्यादा गलत बात है गाइस देखो इनके बस इतना सारा सोना फ्री में रोज देखे जाते फि देखो और यहाँ पे side पे दो छोटे वाले fountain है जिसमें थोड़ा थोड़ा सोना है तो मुझे इनको तो खाना ही पड़ेगा और उसके बाद यह एक बड़ा वाला fountain है यहाँ जिसमें बहुत ही जादा सोना है तो मुझे इसको भी पूरा finish करना पड़ेगा मैं बड़े के खर्दम कर दूँगा क्योंकि यह भी है ना side में ना तो इसको कोई देखनी पाएगा यहाँ पे सिर्फ एक दो आंटिया खड़ी है मुझे इंसे डरती लगता और यह जो मेन वाला security गाड़ है इसको नहीं मार पाऊंगा क्योंकि यहाँ पे देखो भाई कितने सारे फिनिश करता हो यहाँ पर मैं जाओंगा एकदम धी में जाओंगा इससे मुझे कोई है ना देखना पाए मेरी लाइन की मैं स्टेल्स पूरी इस्तमाल करूंगा यहाँ पर जाओंगा इसके पीछे और यह मैंने नखून मार दिया हाँ हाइस देखो एक ही शॉर्ट में यह पहले से ना सिक्वरिटी को अलट कर देगा तो मुझे ऐसे पीछे से घूम के जाना पड़ेगा ठीके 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 कोई बात नीगा इस फोड़ा सा लंबा डीटर लगेगा पर इसमें क्या बात हो यहाँ पर देखो और यहाँ नहीं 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 गाइस मैं यहाँ पे लॉस एंटरस में घूम रहा हूँ सब जगा हले मच रहे यार जल्दी से मुझे मेरा काम करना पड़ेगा यह देखो यह रहा अरो यह लायन ने तो इंसान को मार दिया अरे किसने देखा किसने देखा ओओओओस तो फ्रीका इतना सारा गोल्ड मिला है मुझे अरे बले बले शावा शावा गाइस देखो यहाँ पे भी सारा गोल्ड साफ कर दिया और तु पने एक चीड़ नोटिस करी कि यहाँ पे मुझे पुलिस के ठोड़े ठोड़े साइरन सुदा ही दे रहे पुलिस ना आ रही हो यार किसी ने बोलना दिया और मैंने दो-तीन जनों को मेरे लायन के नखून से मार भी दिया है चलो देखो गाइज अभी है ना मारा मारी का टाइम चला गया है अभी है ना मेरे को ये तीसरे और आखरी सिक्यूरिटी काड को बुद्दू बराना पड़ेगा अभी यहाँ पे बहुत सारा सोना इकटा हो गया है बहुत जनों ने सुपे से विश मांगी है करोड़पती लोग आके यहाँ पे मनते मांगे गए अपने बड़े-बड़े सोने के बार डालके मुझे इसकी पूरी रखवाली करनी पड़ेगी देखो यार यह वाला गार तो हाई अलर्ट है क्योंकि आज बहुत सारे करोड़पती लोग बड़ी-बड़ी चीज़े डालके गए जालो यार देखो मैंने पूरा एक अच्छा सा प्लाइन सोच लिया है यहाँ पे मैं जाता हूँ इससे बात करने के लिए एलो जी एलो एलो अंकल जी सुन रही हो क्या कॉन है कॉन है इनक वालो णे कबसे एलpow गोल्डन लाइन को जॉप में रखना चालू कर दिया अरे हम लायन लोग यार, सस्ते में काम करते न, इसके लिए हमको जॉब में रख लिया है, ऐसी बात है क्या, चलो अपना ID कार्ड दिखाओ मुझे, फिर मैं तुमें हाँ पे साफ सफाई करने दूगा, ID कार्ड, ID कार्ड कहां से लाओ यार अप मैं, अरे ID कार्ड नहीं है, त उपर फाउंटेन की सफाई करके था न, वहाँ पे गिर क्या होगा, जल्दी आओ, जल्दी, वना प्लिस को बुला लूँगा, अरे गाइस क्या करूँ, तो कोई काम करता हो, यहाँ पे यहाँ पे मैं जाता हो, यांकल की ID कार्ड उठा लेता हो, और से पिसके अपना नाम यहाँ पर फाउंटेन से बारा, जारे आ रहा हो न, चलो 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 यह देखो, यह रहा मेरा ID कार्ड देखो, यह देखो, देखने में तो सही सही लग रहा है, एक दम ओरिजिनल ID जैसी क्वाल्टी है इसकी भी, ठीक है ठीक है चलो, तुम यहाँ पे सफाई करने लग पर ID कार्ड एक्तम औरिजिलर है, आइज आईडी कार्ड तो औरिजिनली ऐसे तो, चलो यहाँ पे फाउंटेन पे पूटता हो गाइस पहले तो इसकी नजरों के सामने से है न, औरिजिनल आदमी जैसा काम करता हो, यहाँ पे देखो, साइड में चड़ता हो, यह देखो, स पर की कमाई हो जाती थी, तर अपसे जब से नियम बदले न, कोई उपर की कमाई ही नहीं बची है दंदे में, तुम तो देखो याद, कहाँ पे साफ सफाई करते हो, फिर भी कुछ नहीं कर पाते, हैना हैना सही बोल रहाँ न, अरे हाँ मैं चोरी वोरी नहीं करता है, मैं आदमी हु, देखो पूरा फाउंटेन साफ कर दिया, म는 पूरा सारा सोना चूरा लिए मैंने, हैं, क्या, चोरी कर लिए, अरे यह नहीं गरताओ, बहुती कम रूपए कमाता हो मैं तो, чलो कोई बात नी, काम करो हैं बच्स् उठाता हूं ना इसके लिए मेरी मसल्स बढ़ी हो रही है मैं ये सोने को खुद को एब्जॉब करके स्ट्रॉंग नहीं कर रहा हूं पक्का पक्का अच्छा इसी बात है अंडर्स्टेंडबल यार यह सोना काफी ज्यादा भारी है तो इसको उठाने में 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 तो लगेगी गाइस ये देखो यार ये लास्ट पीस ओफ गोल्ड है इसको जैसे एब्जॉब करूँगा मैं अपके रिट हो जाऊंगा ये देखो अरे जल्दी कर वूँआइस ये देखो यार मैं तो मेरे दद्दू लाइन हल्क के जैसा हो गया हूँ आय पतर जी आम सो प्राउड वेलकम तो दफैमेली तुम तो मेरे जैसे एकदम स्ट्रॉग बन चुके हो अरे हाँ हाँ गाइस देखो यार मैं तो मेरे दद्दू लाइन हल्क जैसा एकदम स्ट्रॉग यार गोल्डन कलर के सूट वाला मस दाड़ी मूच वाला बन चुका हो और देखो मेरे पास तो गो यहां को तो से भी ज्यादा स्पीड पर दोड़ रहा हूँ ओ माइगाड मेरी लाइन की स्पीड तो किती ज्यादा बढ़ चुकी है तुम था हमारी फैमिली के वन आफ द स्ट्रॉंगेस गोल्डन लाइन बन चुके हो है ना यार मुझे भी ऐसा ही लग रहा था पर पतर जी बात बताओ क्या तुम एक जाएंट गोल्डन लाइन हल्क में अपग्रेड होना चाहते हो और अगर वो कॉम्पेटिशन जीत गए तो तुम एक जाएंट गोल्डन लाइन हल्क बन जाओगे अरे नेकी और पूछ-पूछ बिल्कुल जल्दी जल्दी आ रहा हूँ गाइस देखो अभी तुम चाहते हो ना कि मैं एकदम स्ट्रॉंग लाइन दद्दू हल्क से भी जादा कंश्ट्रॉंग हो के एक जाएंट गोल्डन दद्दू हल्क लाइन वाला बन जाओ तो जल्दी से वीडियो को लाइक करतो जिससे आना मैं आगे जागे कॉम्पिटि पसंद है आज तुम सब लोगों को मैंने यहां पे खटा किया है क्योंकि तुम्हें रिवार्ड मिल सकता है बहुत ही जादा खतरनाक सोना जो यह बॉल्स की नीचे छुपावा है अगर तुम्हें यह सोने तक पहुचना है तो तुम्हें यह बहुत यह तकड़ा और खतरन अब्स्टेकल कोर्स करना पड़ेगा पर अगर तुम्हें यह कर दिया तुम्हें बहुत ज्यादा खतरनाक रिवार्ड मिलने वाला है तुम्हें पता है क्या है वो और मेरों को अपने हना जाइन्ट अनिमल गोल्ड वाले बन पाएंगे और जिसके पास तकड़ी पावर हो है जाइन्ट बुद्धुनी मैं जाइन्ट गोल्डन लाइन हल्क बनूंगा वह ज़्यादा खतरनाक पावर वाला अब कौन जीता है कौन नहीं यह तो अपने देख के बता सकते हैं पर देखो यार यह competition शुरू करने के लिए तुम्हारे पास यहाँ पे नंबर दिये वही बाई यह तो कितना जादा खतरना आगे चलो कोई बात नहीं देखो इसको यहाँ पे लेके जाना है फिर हमें सारी कलरफुल लिमोजीन की उपर से जाना है सारी लकडी की तुकड़ों पे से जाना है और यहाँ पर इतने पतले पतले रस्तों में से आगे जाना है बाई बह यहां पर दो तुद्ता सारा हो जाएगा फिर यहां पर बहुत सारे बर्गर पड़े उन से बचना और यहां एक दीवार को तोड़नी है और यहां से हमें वहितल के चेज़ करके अंदर से दूसरे गणा पर से फिर यहां को क्रॉस करके फिरिये तीरी जमीन से अपने को एक तकड़ा जम मारना पड़ेगा और जम मारके यहाँ पर गिरना पड़ेगा उसके बाद देखो वापिस से एक और जम लगे गए छोटे रैम से उसमें से एक और दो में से नीचे निकलना पड़ेगा यह वाली है ना एरिया में से निकलना पड़ेगा जहां पर इतने सारे obstacles है period confusion tunnel में से निकलके हमें बहुत सारे और jumps मारने पड़ेंगे और finally सारे jumps मारने तो हम यह वाली एरिया में आजेंगे जहां पर इतना सारा सोना पड़ा है चुपावा बबलू पहलवान की बारी है और बबलू पहलवान अपनी Captain America वाली बाइक लेकर आया है जलो अभी एक बारी गायब होगा और फिर ही आएगा फिर मैं जाओंगा यूंकि बबलू पहलवान को कोई भी रिक्स लेना नहीं मांगता आज तो यह देखो सारी लीमोजीन के उपर से चला गया मैं अरे यहां पर क्या हो गया अरे यार बबलू पहलवान जट तरीकी तुने इत्ती जल्द बाजी क्यों करी यार बुद्धू हो जैसे बबलू पहलवान एक नंबर का बुद्धू है बुद्धू पानी में गिरना डिजर्व करता है बबलू पहलवान अरे मेरी बारी आ गई है मेरा नाम है टाइगर किंग यह देखो मैं तो किती खतरनाक बाइक लेकर आया हूँ अरे तेरे हाथ भी नहीं पहुच रहे उपर गेमिंग की मशीन से ये तो इसने सारी गिरा दिया और यह देखो काफी आगे तक भी पहुच गया इस थोटा सा दरवाजा भी तोड़ दिया और यह देखो यहां पर आगे फूल स्पीड में जाता जा रहा है अब यहार यह सच्वार इसका जिगर तो थोड़ा बड़ा न मैं कुछ देखी नहीं रहा है लो जिगर बड़ा जिगर बड़ा करता रहे अब तो पानी में चला गया यह एक गोल्डन चीता और जिगर नहीं तरह होता है हम में दिमाग के दिमाग होना जिगर से ज्यादा तो किंग को पास दिमाग नहीं तो चलता है ना मैं तो मेरे आजू-बजू लोगों को और्डर मार के काम करवा दूगा न सारा अरे ऐसा नहीं होता दिमाग तो सब कुछ ही होता बुद्धू फ्रैंक्लिन अगर तेर पर दिमाग नहीं होगा तो तुझे कुछ भी नहीं मिले आगे चला जाओंगा तो देखो पता भी नहीं चलेगा सारा अप्स्टेकल मैं क्लियर कर दूगा वैसे गाईस देखो और मुझे पूरा भरोसा यह पूरा तो नहीं जीत पाएगा अभी जितना आगे तक चले जाए नो उतना आगे तक का मुझे एक्स्पिरेंस हो जाएग तुने बोलो और मैं नीचे गिर गया और हाँ तुझे तो यार किंग आफ लोसेंट आस्नी किंग आफ काली जबान बोलना चाहिए तेरी जबान तो सची में बहुत काली है भाई मेरे लिए कुछ मत बोलना यार प्लीज आरे नहीं नहीं वैरूल्स चाचा आपके लिए भी करते करते अपगरेड यार मुझेAyन कर नो जानदे तु अठना तो अल्डेडी लाइन में अपग्रेड हो चुका जाना तूं समझोगे नियार मेरे सपने सुऴानी लड़कपन के बहुत बड़े बड़े तुम अभी छोटे बच्च्चों यार चोटे ही रहा है औरे फ्मो कि कोई ज़रूरत नहीं है यह देख रहा है मैं तो क्या ख़दरनागी हूँ यह देख यहां पर भाइक रोके मैं तो सब कुछ करके आगया गया कैसे कैसे किया यार और मेरे पास टेक्शल टेक्नलोजी वाली बाइक है तुन समझेगा मेरे प्यारे बद्धु बच्चे आरे नहीं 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 निशे गिर ज़ंगा तुझ याइसे निचे बोलता है यार बहुत आगे चला गया कोई बात नहीं फ्रैंक्लिन की काली जबान को तो मैंने हरा दिया मैं तो उसके लिए खोशू एरोप्लेन वाली मेरी बाइक के साथ मैं तो जा रहो पाए बाए ओके गाइस तो देखो यहाँ पर फाइनली मेरी बारी आचुकी यार मेरे पास तो उड़ने वाली बाइक वाइक कुछ भी नी यार पता नी कैसे आगे जाओंगा ओए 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 बाइस मैं तो भी ज़ता रिक लिली यार मैं एक सिकेंड रुका नी रहा तो वहाँ पर देखो अभी स्टार्टिंग में नीचे गिर जाता पर वैसे गाइस देखो मुझे पता है कि मेरे पास तुम सब लोगों का लव एंड सपो जब मैं भी एक जाइंट हल्क बन जाओंगा तब यार मैं भी ऐसी बड़ी नंबर प्लेट वाली चलाओंगा क्योंकि मुझे है न एक दम इतनी बड़ी जरूवत होगी यहां पर मैंने भी है न वह बीस्त की तरह थोड़ी सी ने चीज़ें स्किप कर दी पर यार मेरे पास जोड़ने वाली बाइक नी थे ने इसके लिकिन ज्यादा चीजों को मैं स्किप नहीं कर पाया चैलो कोई बात यहां पर से देखो मैं आगे जा रहा हूँ ओए बापर यार इतना चोटा था तो लेज है और उसके बाद यहां पर से टन करने का काम दे दिया है बहुत ज्या मैं तो गाइस यहां पर गाड़ी वाड़ी चेंज करने नहीं वाला मुझे तो मेरी गोल्डन के टीम बड़ी प्यारी लगती है चलो अभी देखो इसमें बैट के आगे चलता हूँ मैं और यह देखो यहारी कदर वाली ट्यूप में भी मैं घुस चुका हूँ और यह पर वाली ट्यूप के उपर भी आ गया और यहां पर देखो नीचे गिरता गिरता बच्चा यहां पर देखो फटा पोस्टर निकला हीरो कर दिया है मैंने और आगे जाओंगा आगे जाओंगा ओके गाइस देखो यहीं पहना वो बीस ने गड़बड करी थी मुझे गाइस यह तो देखो मैं तो एक है न लाइन जाएंट औरेंज कलर का है न हल्क बन चुका वो भी लाइन की पावर्ड वाला यह देखो कितना ज्यादा तकड़ा अपगेरिट मिल गया है मुझे तो गाइस देखो और यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर करना और देखो जो स्क्रीन पर वीडियो आ रहा है यह देखना है बहुत अच्छा है तो चलो मैं मिलूँगा तुम्हें जीटी फैक एक लिए पिसोड में तब तक के लिए बाइबाइबाइबाइब